लखनऊ, इलाहाबाद, इसके अलावा कानपुर, मऊ, मतलब उत्तर प्रदेश के बहुत से ऐसे जिले दोस्तों, बहुत सी ऐसी जगह जहां पर युवाओं की भारी तादाद नजर आई है, वो तादाद देखकर आज प्रशासन की जो आप कह सकते हैं सांस फूल गई होगी। उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से भारी संख्या में युवा सड़क पर उतर आए दोस्तों, जिसने वो नजारा देखा हर कोई हैरान रह गया, हर कोई दंग रह गया। देखिए, इस बार जो paperleak हुआ है, उस paperleak होने को अगर संभाल लेती सरकार तो हो सकता था कि युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ नहीं होता। सोचिए दोस्तों कि 50 से 60 लाख, ये कोई कम तादाद नहीं होती है। 50 से 60 लाख युवा पेपर का एडमिशन फॉर्म भरते हैं। कितने एडमिशन फॉर्म हो, कितनी फीस होती है? 400 रुपया पर पर्सन। यानी अगर आप एग्जाम देना चाहते हैं और आप फीस भर रहे हैं तो आपको 400 रुपया उस एडमिट कार्ड का भरना होगा। 48 लाख से ज्यादा एडमिट कार्ड जारी हुए, बावजूद इसके जब पेपर वो देने गए तो पता चला कि paperleak हो गया। सिर्फ लखनऊ में नहीं दोस्तों, लखनऊ के अलावा बहुत से ऐसे जिले, बहुत से ऐसे शहर जहां से बच्चे एग्जाम देने के लिए पहुंचे थे, उन सभी की भावनाओं के साथ, उन सभी के भविष्य के साथ जिस तरीके से खिलवाड़ हुआ है, उसके खिलाफ अब युवा सड़कों पर उतर आया है और जितनी भारी तादाद में सड़कों पर उतरा है वो देखकर आप दंग रह जाएंगे। मैं ना सिर्फ आपको इस खबर में बताने वाली हूं कि कहां-कहां ये विरोध प्रदर्शन हुआ है, बल्कि इसी के अलावा आपको खबर में वो तस्वीरें दिखाने की भी कोशिश करेंगे जो इस वक्त पूरे उत्तर प्रदेश में फैल गई है दोस्तों दूर दूर तक। बताऊंगी आपको इस खबर में पूरा मामला क्या है, आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं दी कंटाप। दोस्तों, बिना देर किए आपकी स्क्रीन पर मैं आपको प्रियंका गांधी का ट्वीट दिखा रही हूँ। प्रियंका गांधी ने जो paperleak हुआ है उसका मुद्दा उठाया है और सरकार पर हमला बोला है। ना सिर्फ प्रियंका गांधी यानी कांग्रेस, बल्कि इसके अलावा राहुल गांधी भी इससे पहले हमला बोल चुके हैं। राहुल गांधी तो युवाओं से मिल चुके हैं। जिस दिन राहुल गांधी ने UP में एंटर किया था दोस्तों, उसके कुछ ही दिन बाद या समझ लीजिए 1 से 2 दिन बाद paperleak का मामला सामने आया था। राहुल गांधी जब अमेठी पहुंचने वाले थे तो अमेठी पहुंचने से पहले उनसे युवाओं ने मुलाकात की, उनके सामने रोए, उनके सामने बिलखे, ये कहते हुए कि हम इतनी मेहनत करते हैं लेकिन फिर भी paperleak हो जाता है, एंड मोमेंट पर paperleak की खबर सामने आती है, सरकार कुछ नहीं कर रही है हमारे भविष्य के लिए। ये सब कुछ कहते हुए जितने भी युवा है वो राहुल गांधी से कहते नजर आए दोस्तों। उसके बाद इस मुद्दे ने जिस तरीके से तूल पकड़ा है, आप समझ लीजिए कि हर एक जिले में, हर एक शहर में भारी विरोध प्रदर्शन हुआ है। युवाओं ने नारेबाजी की है। नारेबाजी क्या, एक ही नारा, जय श्री राम, जय श्री राम, हमें चाहिए री एग्जाम, री एग्जाम, यानी दोबारा से एग्जाम कराने की बात जो है युवा कह रहे हैं। दोस्तों मैं आपको बिना देर के प्रियंका गांधी का वीडियो दिखाती हूँ। मैं माफ कीजिएगा, प्रियंका गांधी का ट्वीट आपकी स्क्रीन पर आपको दिखा रही हूँ। लिखती हैं कि री एग्जाम, री एग्जाम, बस एक बार सोचकर देखिए, 50 लाख से अधिक युवाओं ने फॉर्म भरा। ये प्रदेश के इतिहास की सबसे बड़ी परीक्षा थी। 400 रुपए का एक फॉर्म था, 48 लाख एडमिट कार्ड जारी हुए और परीक्षा के पहले PaperLeak हो गया। क्या बीत रही होगी बच्चों पर, उनके परिवारों पर। ऐसा ही आरओ एग्जाम में भी हुआ, PaperLeak हो गया। UP के एक एक गांव में ये चर्चा हो रही है, सरकार सो रही है। लड़के लड़कियां इलाहाबाद, मेरठ से लखनऊ तक चीख पुकार प्रदर्शन कर रहे हैं और री एग्जाम की मांग कर रहे हैं। सरकार उन्हें अपमानित कर रही है, लाठियों से पिटवा रही है। कौन कराता है PaperLeak, कैसे होता है ये PaperLeak? चांद मंगल पर जाने वाला हमारा देश एक फुल प्रूफ परीक्षा नहीं करा सकता, जहां एक युवा की मेहनत चोरी ना हो, उसके भविष्य का डाका ना पड़े। तो ये कहीं ना कहीं देखिए दोस्तों, ये प्रियंका गांधी का जो ट्वीट है ये इस तरफ इशारा करता है कि किस तरीके से सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन जो है वो सड़कों पर उतारू हो गया है, उत, उतर गया है। और विरोध प्रदर्शन करते हुए जो युवा कह रहे हैं उसको विपक्षी पार्टियां किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधने के लिए पूरी तरीके से इसको आप इस्तेमाल कह सकते हैं। देखिए, विपक्षी पार्टियां जो ये कर रही हैं दोस्तों वो अलग, उत्तर प्रदेश में तो विरोध प्रदर्शन हो ही रहा है। उत्तर प्रदेश के अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के गृह क्षेत्र, जहां पर मोदी जी जन्मे हैं, जहां से हमारे देश के गृह मंत्री अमित शाह जी आते हैं, प्रधानमंत्री जी तो आते ही हैं, गृह मंत्री अमित शाह जी, गृह मंत्री अमित शाह के अलावा आप मनसुख मांडविया जी की बात कर लीजिए या मोदी मंत्रिमंडल में ज्यादातर नेताओं की, मंत्रियों की बात कर लीजिए, सबके सब बिहार से आते हैं। उस बिहार, माफ कीजिएगा, सबके सब गुजरात से आते हैं। उस गुजरात में भी, जी हाँ, जिस गुजरात मॉडल का डंका पीटते नहीं थकते मोदी जी, उस गुजरात में भी विरोध प्रदर्शन हो रहा है। कौन विरोध प्रदर्शन कर रहा है? कर्मचारी विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। दोस्तों मैं आपको उसकी तस्वीरें भी दिखाऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखाती हूँ कि लखनऊ से लेकर मेरठ और मेरठ से लेकर मऊ और मऊ से लेकर प्रयागराज तक जो युवा सड़कों पर उतरे हैं अपने PaperLeak के मामले में, उनका गुस्सा, उनकी नाराजगी किस कदर नजर आई है, बिना देर के आपको दिखा देते हैं वीडियो में। वीडियो देखिए आप।
આમ રહો તો.
હવે મારો દેખ પાડ દેવો ફોટો, હું તમારો પાડ દઉં. કાકા બેનું થઈ જાય ને કે આ ગયા હતા એમ ને. તમે કેમાં જાવ?
હું તો શિક્ષક હું.
तो जैसा आपने वीडियो में देखा, युवाओं की नाराजगी दोस्तों साफ तौर पर आप देख पा रहे होंगे। अब मैं आपको लिए चलती हूं गुजरात। जी हाँ, प्रदर्शन सिर्फ UP में नहीं हो रहा है, UP के अलावा यही प्रदर्शन गुजरात में भी हो रहा है। वो अलग बात है दोस्तों कि गुजरात का प्रदर्शन हो या UP का प्रदर्शन हो, इसे बड़े-बड़े न्यूज चैनल्स नहीं दिखाएंगे आपको, या अगर दिखाएंगे भी तो उसमें भी दस कमियां निकाल देंगे कि जरूर बच्चों को किसी ने बहकाया होगा, युवाओं को किसी ने बहकाया होगा, कर्मचारियों को किसी ने बहकाया होगा, तभी जाकर ये विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इसके अलावा तो विरोध प्रदर्शन क्यों ही करेंगे, सरकार ने तो बिल्कुल सब कुछ मंगल मंगल कर दिया है, कुछ बाहर रहा थोड़ी ना बाकी जिसके खिलाफ विरोध प्रदर्शन होगा। लेकिन असल में सच्चाई क्या है दोस्तों, धरातल पर सच्चाई क्या है, ये जानना बेहद जरूरी है। तो मैं बिना देर के आपको गुजरात लिए चलती हूँ। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त मैं रोहन गुप्ता का ट्वीट दिखा रही हूँ। हालांकि इन्होंने जो वीडियो शेयर किया है इससे जुड़ी खबर हमें कहीं देखने को नहीं मिली, बहुत ढूंढने का प्रयास किया दोस्तों। ये भी हो सकता है कि खबर छापी ना गई हो, या ये भी हो सकता है कि इस वीडियो की पुष्टि अभी तक नहीं की गई हो, इसलिए दी कंटाप इस वीडियो की पुष्टि नहीं करता। लेकिन रोहन गुप्ता जो कि कांग्रेस के नेता हैं, प्रवक्ता हैं, वो लिखते हैं कि गुजरात के कर्मचारियों ने भरी हुंकार, पुरानी पेंशन दो भाजपा सरकार। 2024 में गुजरात के कर्मचारी भी कर्मचारी विरोधी भाजपा सरकार को सबक सिखाने के लिए तैयार है। तो देखिए दोस्तों, ओल्ड पेंशन स्कीम जो है, ओल्ड पेंशन स्कीम उन उन राज्यों में ज्यादातर लागू है जिन राज्यों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं है, बल्कि विपक्ष शासित राज्य, विपक्ष शासित सरकार है। राजस्थान में भी ऐसा था, लेकिन राजस्थान में भी तैयारी पूरी है कि ओल्ड पेंशन स्कीम को जो है खत्म कर दिया जाए, न्यू पेंशन स्कीम जो है लागू कर दी जाए। हो सकता है कि मेरे संज्ञान में ये बात नहीं है, अगर मैं गलत हूं तो आप मुझे करेक्ट कर सकते हैं, वहां पर भी ये काम शुरू हो चुका है। इसके अलावा अगर बात की जाए पंजाब की, पंजाब में ओल्ड पेंशन स्कीम लागू है। पंजाब के अलावा दूसरे कई राज्य जहां पर कांग्रेस की सरकार है या विपक्ष शासित राज्य की सरकार है, वहां ओल्ड पेंशन स्कीम लागू है। लेकिन गुजरात में ओल्ड पेंशन स्कीम नहीं है दोस्तों। कर्मचारियों का ओल्ड पेंशन स्कीम को लागू करने का विरोध प्रदर्शन इतना बड़ा और इतना लंबे समय से चलता आ रहा है कि इसको लेकर दिल्ली के रामलीला मैदान में भी एक बार विरोध प्रदर्शन हुआ और उसमें लाखों की तादाद में कर्मचारी, सरकारी कर्मचारी पहुंचे थे, जिनकी मांग थी कि सरकार हमारी बात माने वरना 2024 के लोकसभा चुनाव में उनको सबक सिखाया जाएगा। तो सोचिए दोस्तों कि युवा सड़क पर, गरीब तो है ही सड़क पर, इसके अलावा कर्मचारी सड़क पर, आपने किसको छोड़ा? कोई तो एक होता जिसको आप ये कह सकते थे कि नहीं, ये वर्ग हमसे बेहद खुश है और ये हमारे खिलाफ नहीं है, इनको हमने संतुष्ट कर दिया है। कोई तो ऐसा वर्ग होता। किसान भी सड़क पर हैं, जिनके ऊपर आप आंसू गैस के गोले बरसा रहे हैं, जिनके ऊपर आप गोलियां बरसा रहे हैं, जिसमें से एक किसान की मौत हो गई। एक किसान के अलावा, सिर्फ एक किसान की नहीं बल्कि ये जो आंकड़ा है धीरे धीरे करके बढ़ता जा रहा है। अभी तक पांच किसानों का आंकड़ा सामने आ चुका है दोस्तों, जिन्होंने अपनी जान गंवाई है इस पूरे किसान आंदोलन में, दिल्ली चलो आंदोलन में। अभी तक दिल्ली नहीं पहुंचे हैं किसान, उससे पहले ऐसी भयावह खबरें सामने आ रही है। तो आप इसी से समझ सकते हैं कि देश का हाल बेहाल है या फिर नहीं।